यहाँ डर के ना बहुत सारे माइने होते हैं और यह जो डर के माइने होते हैं उसके उगर आप गवर से सोचो कि यार हमें भूछ से डर क्यों लगता है हमें किसी चोर से डर क्यों लगता है हमें कोई ऐसे थीफ से डर क्यों लगता है इस सारी जो चीज़े होती है ने इसलिए होती है paranormal से डर क्यों लगता है अप अपनी life का जो control है किसी के और के हाथ में दे रहे होता है कि यार यह मेरा control किसी और के हाथ में चला गया वो मेरे साथ क्या कुछ भी कर सकता है तो you become a slave right और today we are a slave of what smartphones हम तो smartphone से बहुत कुछ करते हैं banking pay tm shopping chatting password तक रखे होते हैं आप वीडियो भी शूट कर लेते हैं और इसी से editing कर भी कर लेते हैं तो privacy थोड़ा concern होता और कुछ लोग तो फिर telegram के उपर का भी independent होते हैं अब ऐसी situation में जब पूरी जिन्दगी जो है आपकी life जो है वो phone के तुरू चल रही है और वो phone को यह अगर कर ले hack तो फिर आपको जो घवराट होगी तो क्या होगी और आपको यह पता भी नहीं क्या हो रहा और आपकी जो भी kept on phone यह सब चीजें जो है काफी critical हो जाती है तो नामी की यहां पर अपको कहानी दिखेगी वो उसका phone खो जाता है office जाता है और जू जंग को मिल जाता है कुछ बहाने के बाद वो phone वापिस तो करता है बड़ उसके दो कुछ डाल देता spyware types और उसके बाद वो पूरी जिंदगी उसकी monitor करना शुरू कर देता है और जो भी अच्छा चल रहा होता है नामी की life के अंदर वो upside down हो जाता है तो मोटा-मोटा हमें दो समझ में आ रहा हो था कि उसकी life में क्या हो रहा और क्यों हो रहा है बड़ नामी को यह चीज नही not rise और आपको पता ही है कि koreans जो होते हैं easy path तो लेते हैं थोड़ा सा ठेटने मेटा path लेते हैं तो ट्विस्ट भी आते ही आते हैं तो उसके लिए figure out करना यह movie कि कितना bounce back को कर पाती है कि नहीं कर पाती है क्या होता है साथी साथ में कुछ investigation thriller भी चल रहा है पुलिस के द्व पारा वो क्या है वो में थोड़ा सा छोड़ दूआ वह भी कुछ lead-in करता तो मोटा मोटा यह जो आपको scare create होता है कि आपका phone है जैसे मैं यहां बात करो लेकिन कुसी और के पास भी यह शेम चीज लाइब जा रहा है क्योंकि क्या हो यह सब चीजे थोड़ी सी scare create करती है औ और मज़िदार तरीके से इसको दिखाया है इसके अंदर जो CGI टाइप का work दिखाया गया है कि phone के ओपर buttons buttons यह सब चीजे यह सब चीजे यह से mirror हो गया और phone वो सब चीजे इन अच्छी तरीके से यहां पर present करी है और आप इंडल्ज हो जाते हो generally और ऐसा लगने लग जाता ह यह फोन जो है न कुछ भी कर रहा है जबकि जो फोन होता है वो control कर रहा होता है कोई और क्या कुछ होता उसके आगे वो तो आप आगे देखना इंडल्जिंग स्टोरी इस गुट स्टोरी यह बात ज़रूर है कि आपको यह कोरियन में देखनी पड़ेगी यह हिंदी में औ बहुत सारे लोग कोरियन के बहुत जादा फैने कॉंटेंट के तो आप सब्टाइटल के साथ देख सकते हैं जो इंग्लिश में अवैलेबल है जैसे बाकी कॉंटेंट भी देखते हो तो जल्दी मिलते हैं और रिव्यूस अप्डेट के साथ जाते याते मेरा जो मुवी श